हेलो स्टूडेंट, आपने देखना शुरू कर दिया है Skill Direction. आज हम PhD से रिलेटेड अपडेट लेके आए हैं। यह एक Central University है जहां पे PhD का नोटिफिकेशन जारी हुआ है, तो इसी के बारे में आपको पूरा डिटेल्स में बताएंगे, कितना सीट है, कब तक लास्ट डेट है और इसके लिए Eligibility Criteria क्या है। तो एक एक पॉइंट पे यहाँ पे बहस, बहस करेंगे, बताएंगे आपको, ताकि आपको फॉर्म अप्लाई करते समय कोई प्रॉब्लम ना हो और एंट्रेंस टेस्ट देकर आसानी से आप PhD करना शुरू कर दें। तो चलिए एक एक पॉइंट पर आपको डिटेल्स में बताते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं चाहूँगा कि मेरे चैनल को आप लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर लें, क्योंकि देखिए मैं state university, central university, IIT, NIT, IISER और ट्रिपल IT, IIM जैसे संस्थान को, इसके साथ ही CUT और नेशनल इम्पोर्टेंस के जितने भी संस्थान हैं उससे रिलेटेड मैं अपडेट लेके आते रहता हूं। जैसे कि मैंने फ़िलहाल में लाया है, देख सकते हैं आप, एक स्टेट University है, JNTU state University है, जिसका चौबीस फरवरी तक लास्ट डेट है, तो इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह से आप देख लीजिए Central University है BBU, इसका काउंसलिंग का डेट आ गया है। तो मैं एक एक पॉइंट जो अपडेट होता है मैं उससे लेके आते रहता हूँ। तो अगर आपने NTA PhD का एडमिशन के लिए अप्लाई किया है Central University में BBU में, तो आप यहाँ पर जाकर देख सकते हैं। एक नेशनल इम्पोर्टेंस की संस्था है जहाँ पर PhD with fellowship के साथ निकला हुआ है। इस पर भी मैंने वीडियो बनाया है, जाके इसको भी देख सकते हैं। इसी तरह इफ्लू के मैंने आपको बता दिया, पूरा डिटेल्स चेक कर सकते हैं। और Central University है, ये पौंडीचेरी Central University है, तो इसके बारे में मैंने पूरा डिटेल्स में वीडियो बनाया है, ये न्यू अपडेट के हैं, तो इसको भी जाके आप देख सकते हैं। और चलते हैं अब इस Central University पर और दिखाते हैं आपको पूरा डिटेल्स। इसके नोटिफिकेशन पर ले जा रहे हैं और एक एक पॉइंट पर आपको बहस करेंगे ताकि आपको पूरा जो भी डाउट हो क्लियर हो जाए। तो देखिए नोटिफिकेशन पे हम आ गए हैं। यहाँ पे यहाँ पर सीधे सीधे लिखा हुआ है कि पार्ट टाइम प्रोग्राम में निकला है, इन स्पॉन्सर और सेल्फ फाइनेंस मोड में जनवरी सेशन के लिए यहाँ पे निकला है। ऑनलाइन यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म आमंत्रित किए जाते हैं, तो यहाँ पे आप ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे पूरा डिटेल्स है। यहाँ पे एरिया ऑफ स्पेशलाइजेशन देखा जाए तो आपको बता दें कि यहाँ पे आपको स्कूल ऑफ कॉमर्स में है, बिजनेस मैनेजमेंट में आपको देख लीजिए 9 सीटें हैं, इसको रिजर्वेशन वाइज बांट दिया गया है। इसी तरह कॉमर्स में है, जनरल है, यहाँ पे 6 सीटें हैं, जनरल मैनेजमेंट से ही रिलेटेड है। स्कूल ऑफ सोशल साइंस में भी निकला हुआ है PhD, यहाँ पे स्पेशलाइजेशन देख सकते हैं, यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे टोटल 21 सीटें हैं। तो ये हो गया। और इसी देख लीजिए computer PhD in computer science में है, यहाँ पे यहाँ पे 4 सीटें हैं, तो यहाँ भी अप्लाई कर सकते हैं। स्कूल ऑफ एजुकेशन ट्रेनिंग है, PhD एजुकेशन में निकला हुआ है, तो यहाँ पर 38 सीट है, तो यहाँ भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और इसी तरह से ये PhD इन डिसेंट स्टडी है, तो इसमें भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें पाँच सीट है। पीएचडी इन पॉलिटिकल साइंस में छः सीटें हैं। हिस्ट्री में आपको पाँच सीटें हैं और सोशल वर्क में आपको चार सीटें हैं। यहाँ पे देख सकते हैं चार सीटें यहाँ पे सोशल वर्क में हैं आप, और मास कम्युनिकेशन में सात सीटें हैं। इसके अलावा इस तरह से मास कम्युनिकेशन में सात सीट हो गया और पाँच सीट हो गया। देख लीजिए इसमें किसमें है, एजुकेशन में आपको अड़तीस सीटें हैं, तो ये बता दिए पाँच सीटें, इसमें एजुकेशन में अड़तीस सीटें हैं। और एक, एक में देखिए यहाँ पे मैथमेटिक्स में आपको इक्कीस सीटें हैं और कॉमर्स में आपको छः सीटें हैं। तो जो भी सीटें थे आपको मैंने बता दिया यहाँ पे। तो लगभग ये एक सौ प्लस की सीटें हैं यहाँ पे, एक सौ दस बारह सीटें होंगी यहाँ पे। तो इसमें आप देखकर अप्लाई कर सकते हैं अपने सब्जेक्ट में। और इम्पोर्टेंट डेट की बात करें तो देख लीजिए आपको इम्पोर्टेंट डेट है यहाँ पे पच्चीस जनवरी से शुरू हो गया है और ये आपको लास्ट डेट है अठारह फरवरी तक, जैसे कि बता दिया। एडमिट इशू कार्ड आपको होंगे, आपको एडमिट इशू हो जाएंगे आपको बाईस अट्ठाईस फरवरी तक। उसके बाद पूरा डिटेल्स में दिया है, चेंज अभी नहीं कर सकते, कोई भी करना है। रेट का एग्ज़ाम होगा पंद्रह तक का हो जाएगा। देखिए आपका एग्ज़ाम कब होगा ये भी दिखाते हैं। देखिए रिलीज ऑफ प्रीमियरली की हो गया, रिसर्च एडमिशन टेस्ट आपको आठ मार्च के हो जाएंगे और उसके बाद पूरा रेट का जो रिजल्ट पंद्रह मार्च तक आ जाएगा। इंटरव्यू सत्ताईस अट्ठाईस मार्च को हो जाएंगे और एडमिशन आपको तीन से चार अप्रैल तक हो जाएगा कॉमर्स का। और कोर्स वर्क देखिए यहाँ पे कोर्स वर्क होगा तो पंद्रह अप्रैल से आपका कोर्स वर्क शुरू हो जाएगा, यहाँ पे कोर्स वर्क कराए जाएंगे। तो ये रहा पीएचडी से रिलेटेड अपडेट। अब बता दें कि इसमें और क्या है कि एप्लीकेशन फ़ी कितने लगेंगे, ये इम्पोर्टेंट है क्योंकि आप देख लीजिएगा। तो ये आपको डेट वाइज मैंने बता दिया। एप्लीकेशन फ़ी देख लीजिए, अगर इंडियन है आप तो यहाँ पे बता दें कि अगर इंडिया से आप बिलोंग करते हैं तो आपको पंद्रह सौ रुपये लगेंगे, पंद्रह सौ रुपये लगेंगे। और अदर अदर्स इस कंट्री के हैं तो आपको पच्चीस सौ रुपया देना पड़ेगा। एप्लीकेशन फ़ी फी लगेंगे, आपको ध्यान रखिए यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी आपको इतना देना होगा आपको, और एडमिशन फ़ी रहेगा। और जहाँ तक आपकी बात करें कि इसके एडमिशन प्रोसेस की, तो आपको बता दिए कि Self-financing है और ये स्पॉन्सर है, तो कोई एग्जाम्पशन स्पॉन्सर है तो आपको यहाँ पे अप्लाई सकते हैं। और रेट एग्जाम कैटेगरी से किसको, इसमें आपको रेट एग्जाम कैटेगरी से आप यहाँ पे एग्जेम्प्टेड रहेंगे। Admission test rate will be not institute for the following category से कौन सा रहेंगे, the following type of candidate जो होंगे वो एग्जेम्प्टेड रहेंगे रेट से जो डीआरसी प्रोवाइड करेगी, हाउएवर द वो डीआरसी डिसाइड करेगी इसको बात को। और नहीं तो जिसके पास कोई, कोई आपने किया हो, कोई आपके पास क्वालिफिकेशन हो अदर्स मास्टर के अलावा, जैसे कि आपके पास, आपके पास अगर नेट है, नेट है और या जे आर एफ है या कोई अदर सर्टिफिकेट है, जैसे कि नेट जे आर एफ चाहे आई सी, आई सी एच आर का जो होता है उस तरह का कोई आपके पास है तो आप ये एग्जेम्प्टेड रहेंगे आप यहाँ पे। ये क्लियर हो गया यहाँ पे। और अदर्स इंफॉर्मेशन बता दें कि 2016 के रेगुलेशन के अनुसार आपका यहाँ पे एडमिशन होगा और उसके अनुसार आपको मास्टर में 55% मार्क्स होना चाहिए। और ये हो गया आपका। इसी तरह से आपका जो वेटेज दिया जाएगा U G C, U G C C S I R का वेटेज रहेगा और उसका जोड़ कर बनाया जाएगा। और 70 मार्क्स का आपका रिटन टेस्ट होगा, 30 मार्क्स का आपका इंटरव्यू होगा, काउंसलिंग होगा। और 70 मार्क्स का जो स्पॉन्सर रहेंगे उसको आपको मिलेंगे। यूजीसी का जो नेट गेट का जो होगा उसका नेट के जो एग्ज़ाम होंगे, जो सर्टिफिकेट होगा उसका आपको साठ परसेंट, साठ मार्क्स मिलेंगे। तो इस तरह मार्क्स जोड़कर और एम फिल का आपको 50 एम फिल होंगे आपके पास, तो एम फिल है तो आपको 50 मार्क्स मिल जाएंगे। तो इस तरह से मार्क्स जोड़कर आपको मिलेगा। अगर आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, अगर आपको लगता है कि हाँ हम इसमें नहीं आ रहे हैं तो एग्ज़ाम के बारे में बता दें तो आपका एग्ज़ाम जो होगा वो होगा ही आपको 25, आपको ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन एमसीक्यू होगा जिसको बोलते हैं, इसको एमसीक्यू बोलते हैं, एमसी, एमसीक्यू होंगे, 25 होंगे। और किसको होंगे, आरएम के रिसर्च मेथोडोलॉजी के होंगे। और कंसर्न सब्जेक्ट को होंगे, कंसर्न सब्जेक्ट जिसमें आपने मास्टर किया है, जिसमें अप्लाई किया है, उससे 25 होंगे, 25 एमसीक्यू होंगे, मार्क के होंगे, 25 मार्क्स के होंगे। और डिस्क्रिप्शन रिटन लिस्ट और 20 मार्क्स का आपका जो होगा, 20 मार्क्स का आपको रिटन 4 क्वेश्चन रहेंगे, 5 नंबर के, 5 नंबर के आपको 4 क्वेश्चन रहेंगे। और इसमें, इसमें आपको लिखना होगा, रिटर्न लिखना होगा। तो ये देख लीजिए यहाँ पर थोड़ा अलग है, रिटर्न, रिटर्न रूप से लिखना होगा आपको।
ये बात को ध्यान रहे। तो और ये बात के रहे ध्यान कि आपको रिटर्न रूप में देना होगा। अब मैं आपको क्वेश्चन पेपर और University का नाम भी बता देता हूँ ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो जानने में। ये तो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन हो गया। इस तरह से और अदर्स भी कोई आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो बता सकते हैं। अब University के बारे में मैं पूरा डिटेल्स में बता देता हूँ ताकि आपको कोई समस्या ना हो, आप आराम से अप्लाई कर दें और PhD शुरू कर दें एप्लीकेशन फॉर्म भर के। तो चलिए चलते हैं University पर और University के बताते हैं आपके बारे में। तो ये देखिए मैं University पे आ गया हूँ। ये, ये जो University है मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू University है। तो यहाँ पे जो PhD का नोटिफिकेशन जारी हुआ है, यहाँ पे नोटिफिकेशन देख सकते हैं, अभी फ़िलहाल में जारी हुआ है, न्यू, न्यू अपडेट है। तो देखिए admission का दिया है, एग्जामिनेशन इसमें और नोटिस बोर्ड दिया है। तो इसमें आप क्लिक करके देख लिया, यहाँ पे देख लिया है, पर्शियन को दिया है, यहाँ पे जनवरी सोलह के भी निकला हुआ है यहाँ पे। तो ये सब नोटिफिकेशन है, आप यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं बता दूँ कि यहाँ जो admission होगा आपको उर्दू लैंग्वेज आना चाहिए। उर्दू जब तक नहीं आपको उर्दू, उर्दू अगर आप नहीं जानते हैं तो यहाँ पे आपका admission नहीं होगा। नेसेसरी है उर्दू के लैंग्वेज की आपकी जानकारी, वो भी कब टेन प्लस टू में या आपको मैट्रिक टेंथ में आपका उर्दू होना चाहिए। अगर इसमें आपका उर्दू है तो आप इसलिए आप एलिजिबल हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पे, और अन्यथा आप एलिजिबिलिटी नहीं है, आप इसमें नहीं दे सकते हैं। और आप इसमें अपियर ही नहीं होगा आपका, जो होगा वो admission रिजेक्ट हो जाएगा, फॉर्म आपका रिजेक्ट हो जाएगा जब इंटरव्यू में जाइएगा एंट्रेंस टेस्ट देकर, और यहाँ तक कि आप एग्ज़ाम में भी पास नहीं कर पाइएगा यहाँ पे। तो ये रहा ये, ये मौलाना आज़ाद के बारे में। अब आपको हम क्वेश्चन पेपर भी दिखा देते हैं ताकि आपको क्लियर हो जाए कि यहाँ पे आप अप्लाई करने के अगर उर्दू नहीं जानते हैं तो आप नहीं कर पाइएगा। क्योंकि देख लीजिए यह 2017 का जो क्वेश्चन पेपर है आपको मैं दिखा देता हूँ। 2017 का इसका जो बुकलेट है इसी का अनुसार बना हुआ है। तो देख लीजिए यहाँ पे ये पूरा जो इसमें दिया हुआ है उर्दू लैंग्वेज में है। तो अगर आप उर्दू नहीं जानते हैं तो आप कैसे लिख पाइएगा, इसे कैसे जवाब दे पाइए। देखिए ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है यहाँ पे दिया हुआ है, इसको इंग्लिश रिसर्च मेथड दिया है, इसको हिंदी में लिख दिया, अंग्रेजी इंग्लिश में लिख दिया, उर्दू में लिख दिया। तो अगर आप उर्दू नहीं जानते हैं तो आपको यहाँ पे एग्ज़ाम देने में प्रॉब्लम होगी। अब देखिए मैं आपको एप्लीकेशन फॉर्म पर ले गया हूँ। देखिए यहाँ पर सीधे सीधे लिख दिया है पार्ट टाइम प्रोग्राम के लिए यहाँ पर निकला हुआ है। तो यहाँ पर लॉगिन करके रजिस्ट्रेशन कीजिएगा।
और यहाँ पर देखिए इंग्लिश और उर्दू में प्रोस्पेक्टस है, तो इसको इंग्लिश में यहाँ पर डाउनलोड करके देख भी सकते हैं। और ये थोड़ा लंबा प्रोस्पेक्टस हो जाएगा। और अप्लाई करने से पहले इसको आप चेक कर लीजिएगा। देखिए ओपन हो गया यहाँ पे प्रोस्पेक्टस आपका। ये तो मौलाना आज़ाद का प्रोस्पेक्टस है, देख सकते हैं। विंटर सेशन दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए निकला हुआ है, स्पॉन्सर के लिए, और इसके लिए पीएचडी निकला हुआ है। तो इसमें आप जाके अप्लाई कर सकते हैं और देख सकते हैं, पूरा डिटेल्स इसमें आपको अवेलेबल है। सैंतीस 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 पेज का है। देखिए यहाँ पर पूरा हाई पावर कमेटी जो बना हुआ है इसमें दिया हुआ है यहाँ पे। ये इंपॉर्टेंट डेट है, time time line PhD part time यहाँ पर लिख दिया है, मोड में दिया है, स्पॉन्सर मोड में यहाँ पर डेट है जो मैंने आपको बता दिया हूँ। और देखिए यहाँ पे जो मैंने बात बोला यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे लिख दिया है। Proof of Urdu, Urdu as a subject language आप एज ए मीडियम टेन प्लस टू आपको होना चाहिए मानू के बारे में। तो यहाँ पे है उर्दू के आपको जानकारी होना चाहिए। देखिए टेंथ एस एस सी इक्विवेलेंट है। Candidate proof Urdu, Urdu can use exemption for Urdu qualification but will have to complete two credit Urdu course offer by the Central University before submission of the thesis. तो और आपको एग्जाम्पशन कब मिलेगा, जब आप यहाँ पे प्रूफ कर दीजिएगा कि हमको उर्दू में हम लिख के जमा कर सकते हैं। मार्कशीट आपको टेन प्लस टू और इसका होना चाहिए। तो देख सकते हैं यहाँ पे एक तरह से उर्दू आपको आना ही चाहिए। एग्जाम्पशन भी कर दिया है। Exemption for the Urdu qualification will we have to complete two credit का आपको देना होगा। तो ये और टफ हो जाएगा एडमिशन लेने के बाद। तो ये देख लीजिएगा, अगर आप इस कर सकते हैं तो ऐसा तो कर सकते हैं। एक्सपीरियंस और सर्विस सर्टिफिकेट आपसे होना चाहिए, और नो एनओसी होना चाहिए आपको एडमिशन के लिए। स्पॉन्सर सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। और मैंडेटरी है सभी, ये जो जितने डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट है मैंडेटरी है, आपको देना ही देना है। और देख लीजिए एप्लीकेशन फ़ी आपको देख लीजिए यहाँ पे दे दिया है पंद्रह सौ और पच्चीस सौ रुपया, तो आपको ये भी हो गया। आपको जमा करना है, इस तरह से फॉर्म अप्लाई करना है। फॉर्म अप्लाई करने का तरीका बता दिया है। तो ये तो आज आम हो गया है, कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी फॉर्म अप्लाई करना जान जाता है, आसानी से अप्लाई कर देता है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और भी कोई इंपॉर्टेंस इन्फॉर्मेशन हो तो आपको दिखा देंगे हम यहाँ पे, लेकिन उस तरह का कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, मैंने आपको पहले ही बता दिया है। इसका प्रोफाइल है, विज़न है इस यूनिवर्सिटी का। तो और तो ऐसा कुछ इन्फॉर्मेशन आपको अगर लगे तो पूछ भी सकते हैं, या अप्लाई करने से पहले आप देख सकते हैं। जो मैंने सीट बताया उसका पूरा डिटेल सीन है, मैनेजमेंट का है, अदर सब्जेक्ट का भी इसी तरह से है, तो देख सकते हैं यहाँ पे। यहाँ पे बोटनी है, केमिस्ट्री है, मैथमेटिक्स है, जूलॉजी है, इक्कीस सीट इसमें है, सब्जेक्ट वाइज यहाँ पे कर दिया है यहाँ पे। तो इसमें देख लीजिए आपको किसी सब्जेक्ट में, अगर आपके सब्जेक्ट में नहीं है तो यहाँ से चेक कर लीजिए, वहाँ पर मैंने टोटल में बता दिया हूँ और यहाँ पे फुल डिटेल्स में है, तो आप यहाँ से देख लीजिए कि आपके सब्जेक्ट में कितना सीट है। जैसे कि यहाँ पर मास कम्युनिकेशन में।
और मोड ऑफ पेमेंट आपको किस तरह के यहाँ पे क्या दिया है इसको भी देख लेते हैं। हॉल टिकट जारी होगा किस तरह से यहाँ पे दिया हुआ है पूरा। मिनिमल एजुकेशन पोजीशन मैंने बता ही दिया है यहाँ पे, इसको मैंने ऑलरेडी जिक्र कर दिया है यहाँ पे पहले ही। और एडिशनल Eligibility Criteria तो ऐसा कुछ नहीं है, और नो गवर्नमेंट के अनुसार से होना चाहिए। पार्ट टाइम का जो रूल रेगुलेशन होता है उसके अनुसार यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन आपको दिया गया है, देख सकते हैं। ये देखिए मैंने ऐसे ही बता दिया। देखिए सत्तर मार्क्स वेट मार्क्स का वेटेज है आपको रेट के लिए, देख लिए। और कैंडिडेट स्पॉन्सर का है सत्तर मार्क्स, न्यूटी U C C S I R का सत्तर मार्क्स है। और यू सी नेट जो सिर्फ नेट निकले जे आर एफ का सत्तर मार्क्स है, नेट का यहाँ का पचास मार्क्स है। और साइंटिफिक रिसर्च जो लेबोरेटरी है उसका सत्तर सेवेंटी है और साठ मार्क्स है आपको आई सी आर और डी बी टी जो है उसका, और एम फिल का पचास मार्क्स है जो मैंने आपको पहले बता दिया। तो इस तरह का हर इंफॉर्मेशन इसमें अवेलेबल है। तो इस तरह की जानकारी है तो आप देख सकते हैं इसके यहाँ पे मिलने वाला है। देखिए ये इस तरह से कंसर्न एक्सपीरियंस लेटर अगर आपके पास से है तो इस तरह से बनवा लीजिएगा आपको। इसी तरह नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट आपको इस तरह से अपने संस्थान में जिसमें काम कर रहे हो हेड का, ऑर्गेनाइजेशन हेड का सिग्नेचर मोहर होना चाहिए। ओबीसी सर्टिफिकेट इस तरह से इशू होना चाहिए, इस तरह से नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, इसी तरह से आपको ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो ये रहा पीएचडी से रिलेटेड अपडेट। इस तरह के अपडेट के लिए मेरे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए, किस पे, फेसबुक पर भी, ट्विटर पर भी और इसमें इंस्टाग्राम पर और व्हाट्सएप पर भी आप शेयर करते रहिए और मेरे चैनल को, ताकि एक मोटिवेशन मिले और मैं ऑन टाइम आपको वीडियो बना कर देता रहूं। Thank you watching skill direction.
Hello student, आप पीएचडी करना चाहते हैं तो यह प्लेटफॉर्म आपके लिए है, क्योंकि Skill Direction पर पीएचडी से रिलेटेड हर इन्फॉर्मेशन दिया जाता है। पिछले एक महीने में Skill Direction ने 70 यूनिवर्सिटियों के PhD Admission Notification पर ऑन टाइम वीडियो बनाया है। PhD Admission Notification से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Skill Direction.